Hello guys good morning I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज है 18 दिसंबर मंडे 2023 सो भाई आज मेरा आज स्कूल है। अब मैं अभी पापा नहा रहे फिर मैं नहा धो के तैयार होके स्कूल जा रहा हूँ।
और ईशांत ने ब्रश कर लिया, टीथ दिखाओ। ए ए ए ए। मैं चाय पी लेती हूँ, फिर आपके लिए खाना बनाऊँगी।
हम्म, खाने।
कल आ गए थे ये पेड़ काटने के लिए और काफ़ी बड़ा ये पेड़ था। आप हमेशा मेरी वीडियो में इस पेड़ को देखते होंगे। हर वीडियो में आपको ये पेड़ ज़रूर नज़र आएगा, जो भी मेरी पिछली वीडियो है। और काफ़ी बड़ा ये हो गया था। ये कम से कम दस साल का था। जब हम यहाँ आए थे तब ये बिल्कुल छोटा सा था। तब से ये दस साल का है ना, हमें दस साल हो गया है। और आज इन्होंने इसको काट दिया और हमें बहुत ना दुख आया इस पेड़ का क्योंकि ये बहुत अच्छा लगता था हमारी हर वीडियो में। काफ़ी सारे पेड़ थे पहले यहाँ तो जितने भी कटे हैं सबकी वीडियो पिछले हमारे जो व्लॉग है उनमें आपको दिखेगी। तो जी अब देखिए आठ बजे जब ये चले जाते हैं ईशांत और उसके पापा तो उसके बाद मेरा जो भी काम रहता है आपको उसकी मैं जानकारी देती हूँ। बस यही होता है, कई बार थोड़ा सा काम जो है ये इनके मतलब जाने से पहले हो जाता है और कई बार इनके जाने के बाद होता है। तो अक्सर जब मुझे ये लगता है कि चलो मैं भी इन्हीं के साथ बैठ के खाना खा लेती हूँ, ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ, तब मेरी ये किचन रह जाती है। नहीं तो इनके जाने से पहले ही मैं ये अपनी किचन भी साफ़ कर देती हूँ खाना खाने से पहले। तो आ, मतलब आठ बजे के बाद जो मेरा काम रहता है ज़्यादातर वो मैं आज आपको बता रही हूँ। और मेरे जो काम रहते हैं सबसे पहले तो किचन रह जाती है, मतलब खाना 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 बनाने के बाद जो सामान अस्त व्यस्त हो जाता है उसको उठाना। तो जी ये काम मैं करती हूँ बाद में। तो जी ये चले गए थे तो जो सल्फ वगैरह थी साफ़ कर दी, जो टाइल्स वगैरह पीछे लगी हुई है वो भी साफ़ कर दी, उस पर चाय वगैरह के भी छींटे लग जाते हैं, सब्जी में तड़का वगैरह छोंक लगाते हैं तब उसके भी छींटे लग जाते हैं, तो वो साथ के साथ मैं काम कर देती हूँ। जो रह जाता है वो बाद में जब साफ़ सफाई होती है तो साफ़ कर देती हूँ जी। और सारी सल्फ सुल्फ साफ़ करने के बाद अब आई है बर्तनों की बारी, तो बर्तन भी आपको नज़र आई जाएंगे कि थोड़े से हमारे जो बर्तन होते हैं बस ये इतने से बर्तन होते हैं भाई कई बार तो। तो पहले जो जितने भी सिक में बर्तन है सभी में से झूठ निकाल लेंगे, यानी कि पानी से एक बार साफ़ कर लेंगे, उसके बाद सरफ साबुन जो भी लगाना है उसके बाद लगाऊँगी। और आज ना जो सब्ज़ी हमने बनाई थी, आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई थी, और उसको ना आज खाली नहीं किया मतलब दूसरे बर्तन में नहीं निकाली तो जैसे दोपहर को खाएँगे, ईशांत आएगा स्कूल से तो उसी में ही गर्म कर लूँगी। तो आज बर्तन ज़्यादा नहीं है, बस थोड़े से ही बर्तन हैं, आपको अभी नज़र आ जाएँगे। तो नहाना वहाना भी हो गया है सुबह और झाड़ू पोछा भी हो गया है। बस इनके जाने का जो बाद का मेरा काम होता है वो बता रही हूँ। उस तो जल्दी उठने का मेरा ये फ़ायदा हो जाता है कि काम जल्दी से हो जाते हैं। जैसे झाड़ू पोछे का काम मतलब इनके जाने जाने से पहले मैं कर लेती हूँ। और उसके झाड़ू पोछा जब उससे फ्री होके नहा के तो अब मैं किचन में आ जाती हूँ भाई, अपना जो किचन का खाना वाना होता है वो बनाने आ जाती हूँ और थोड़ी बहुत हेल्प ईशान के पापा भी मेरी कर देते हैं। तो ये थे भाई हमारे बर्तन गिन गिना के दो प्लेट थी और एक दो बर्तन वैसा था कप थे। बस ये हमारे बर्तन थे और बर्तन साफ़ करने के बाद साथ के साथ ही सिक को भी साफ़ कर देते हैं, क्योंकि जो काम समय पे ही हो जाए ना भाई, और तुरंत तान <laughs> तुरंत तान हो जाए ना मतलब कि साथ के साथ हो जाए ना तो वो सबसे बढ़िया है। अगर मैं इसको भी छोड़ के चली जाती ना, चलो भाई बाद में सिक बाद में कर लेंगे साफ़, कोई बात नहीं, थोड़ी देर बैठ जाते हैं या कुछ और कर लेते हैं। फिर ये साफ़ नहीं होनी थी, फिर तो ये कल पे गई थी, तो इसलिए सिक भी साथ के साथ कर देंगे साफ़। और धूप ना मस्त वाली आ गई है बाहर धूप। एक तो अब ना इधर से जो वो पेड़ काट दिया भाई तो उसकी वजह से भी अब मतलब धूप एकदम से तेज वाली धूप आती है और काफ़ी मतलब रोशनी सी भी हो गई है। और काफ़ी बड़ा ये प्ला पौध, पौधा नहीं यार पेड़, काफ़ी बड़ा ये पेड़ था, मतलब ग्राउंड फ्लोर, फ़र्स्ट फ्लोर और हमारा सेकंड फ्लोर से भी ऊपर था। मतलब जब मैं छत पे भी जाती हूँ, आप सभी को पता है कि तब ये छत से भी मतलब काफ़ी ऊंचा था ये पेड़। तो जी क्या बस भाई बहुत ही दुख आया, क्योंकि वो जो ये पेड़ था ना छत से भी और यहाँ घर में भी जब हम वीडियो अपनी बनाते थे तो ये पेड़ अक्सर हमारी वीडियो में आता था, सभी वीडियो में आता था भाई। और किचन साफ़ करने के बाद आ गई हूँ बाहर ये वॉश बेसिन साफ़ करने के लिए।
तो जी वैसे मतलब जब ये चले जाते हैं इनके बाद ज़्यादा भी मेरे पास काम नहीं रहता, बस यही हल्का फुल्का सा काम रह जाता है क्योंकि झाड़ू पोछा तो हो ही जाता है जैसे नहाना होता है, नहाने के साथ साथ ही वॉशरूम की धुलाई भी हो जाती है। जब धोना होता है तो नहाने से पहले ही वॉशरूम भी धो देती हूँ। बस हमारा ये बाहर का वॉश बेसिन था तो इसको भी कर देते हैं साफ़। तो जी वॉश बेसिन के साफ़ करने के बाद छोटी मोटी जो डस्टिंग वस्टिंग रहती है वो मैं कर लूँगी क्योंकि सुबह ना डस्टिंग वस्टिंग थोड़ी सी रह जाती है, जैसे कि मेज़ पे कपड़ा मारना और बेड साफ़ करना तो इस तरह के छोटे मोटे से काम जो होते हैं ना, जैसे ईशांत की बुक्स वगैरह मतलब इधर उधर बिखरी रहती है ना, जो उनको सही से रखना, बस यही हल्के फुल्के काम हो जाते हैं इनके जाने के बाद। उसके बाद फिर मैं फ्री हो जाती हूँ, टेंशन फ्री। तो जी साथ के साथ जो ये पानी इस पे लक्कड़ पे गिर गया तो इसको भी साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि मैंने एक हाथ में ले लिया था भैया कॉटन का कपड़ा, क्योंकि ये एकदम से पानी को सोख लेता है। वैसे तो मैंने जब ये साफ़ किया मतलब फोम है उससे मैं साफ़ करती हूँ, उससे ज़्यादा पानी भी नहीं मतलब लक्कड़ पे गिरता। तो जो भी चलो थोड़ा बहुत गिरा है तो वो कॉटन के कपड़े से हमने साफ़ कर दिया है। तो जी अब शीशा वगैरह रह गया है, बाकी ये सारा साफ़ हो गया। तो डीप क्लीनिंग तो इसकी करने की है नहीं, साफ़ है मतलब इसके जो नीचे साइड में जो भी है सारा साफ़ करने का नहीं था, तो वो मैंने पहले ही साफ़ किए हुए थे। और सर्दियों में ये है भाई धूल कम आती है और गर्मियों में बहुत हो जाता है साफ़ सफाई का भी काम, और सर्दियों में इतना नहीं होता, साफ़ ही होता है, मतलब धूल मिट्टी कम आती है, बैठी रहती है धूल मिट्टी। तो जी ये हमारा हो गया वॉश बेसिन साफ़। तो यही है भाई छोटे मोटे से काम समय पे अगर हम कर लेते हैं ना तो हमारी जो डेली रूटीन है ना वो बहुत अच्छी होती है, हो जाती है। और अपने आप को भी थोड़ा बहुत मतलब टाइम मिल जाता है, अपने लिए थोड़ा बहुत टाइम हम निकाल पाते हैं और यही है। तो जी उधर से सारा वॉश बेसिन वगैरह साफ़ करने के बाद, किचन साफ़ करने के बाद, अब ये छोटी मोटी जो मैंने बताया था ना आपको डस्टिंग वस्टिंग है, इसको भी कर लेती हूँ। तो जी ये मेज वगैरह हो गया और अब जो हमारे रूम के बेड वगैरह हैं उन पे भी मैं साथ के साथ लगा दूँगी कपड़ा।
गिल्ला और वो सारी साफ़ सफ़ाई करने के बाद और अब मैं बैठ गई थी धूप में। तो जी सबसे पहले पानी पानी बहुत ज़रूरी है। तो अक्सर आजकल गुनगुना सा पानी मैं पी रही हूँ। आजकल क्या वैसे गुनगुना ही पानी चलता है। तो जी सर्दियों में ये होता है थोड़ा सा फालतू गर्म हो जाता है। तो हमारा पानी हमने पी लिया और उसके बाद कपड़े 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 कपड़े। <laughs> तो सर्दियों के कपड़े कितने सारे, हर रोज़ हर रोज़ आप देखते होंगे मेरे को कि मैं कितने कपड़े हर रोज़ तय लगाती हूँ धोती हूँ, पर अब पहले की तरह वीडियो नहीं बना पाती। जैसे पहले, जैसे मैं कपड़े धोती थी तो वीडियो बना लेती थी, पर भाई डेली के डेली इतने कपड़े तो फिर टाइम बहुत लग जाता है। तो यही है भाई, चलो इनको उठाते हुए ही वीडियो बना ले। तो ये तो हर रोज़ का है भाई, इतने कपड़े हो जाते हैं सर्दियों में तो एक एक ही बंदे के चार चार पाँच पाँच कपड़े हो जाते हैं, है ना। तो ये है कपड़ों का तो भाई डेली का। तो जी बस इनकी तय लगा देंगे और तय लगा के इनको रख देंगे उठा के आराम से। फिर उसके बाद ईशांत आएगा और खाना पीना जो भी ईशांत के लिए बनाना है वो बनाएँगे। देखते हैं क्या बनवाएगा वो। आलू पूरी की, आलू और गोभी की सब्ज़ी रखी है। अगर उसने कहा कि पूरी बना दो इसके साथ, क्योंकि सूखी सब्ज़ी है तो पूरी बना देंगे। देख लेंगे भाई जैसा भी ठीक रहेगा वही उसको बना के दे देंगे। तो जी कपड़े हमारे तय हो चुके हैं और मुझे ना <laughs> नेन पेंट भी लगाना था, कई दिन से सोच रही थी और नेन ना ऐसे अच्छे से नहीं लग रहे थे। तो पहले तो ये सबसे ज़रूरी है भाई आजकल स्किन को मॉइस्चराइज़ करना। तो मॉइस्चर देते हैं भाई अपनी स्किन को। तो जी ये लगा के वैसलीन का और अब लगाऊंगी मैं नेन पेंट, क्योंकि कई दिन से सोच रही थी कि नेन पेंट लगाना है लगाना, तो नाखून ना अच्छे से नहीं लग रहे थे, गंदे से लग रहे थे। तो अब जो पहली थोड़ी बहुत नेन पेंट लगी हुई थी वो उसी के ऊपर ही मैंने लगा दी ये। बाद में देखेंगे, अगर साफ़ करनी होगी तो साफ़ करके दोबारा से लगा लेंगे, यानी कि एक दो दिन में, अभी साथ के साथ नहीं। तो जी नेन पेंट हमारा लग चुका है।